अस्लावनेकूम, आजम पढ़ेंगे स्टोरी, पीछ नमबर 95, दा ओक्सर एंड दा लाइन, ओक्सर बैल की जोड़ी, एंड दा लाइन और शेर, बैल की जोड़ी में तो बैल, दो बैल और शेर, वांस तेर, एक दवा, देर लिफ दो ओक्सर दो बैल की जोड़ी रहते थे, वो हमेशा है, इच अदर एक दूसरे की मदद करते थे, वो हमेशा एक दूसरे की मदद करते थे, वन डे एक दिन, वाल दे वर ग्रेजिंग, वो चर रहे थे, ग्रास गास, एक दिन जब वो ग्रास गास चर रहे थे, अलाइन एक शेर अपियर्ट, नमुदार हुआ सामने वो बिलकुल परिशान नहीं थे उन्होंने सामना किया दो लाइन शेर का इन सचा वे इस तरीके से ऐसी रहना कि वो भाग गया एक लुमर्ड करीब ही था वो दोनों में से हट एक के पास गया और मकारी से सरगोशी की उस लुमर्ड के चाल ने एक गयर मुथहित करने वाला असर डाला गयर मुथहित करने वाला असर मतलब अलाग करने वाला असर कि वो उसने चुगलियां की तो वो दोनों एक दूसरे से नाराज हो गए असर गयर मुथहित करने वाला असर डाला ने लुमर्ड के चाल ने एक गयर मुथहित करने वाला असर डाला वन्स देड़ दो ओक्सें इन वाला असर डाला वन्स देड़ दो ओक्सें इन वाल्स देड़ पास प्रेंस they always helped each other one day while they were grazing grass a lion appeared from somewhere both the oxen remained calm they were not worried at all they countered the lion in such a way as he ran off a fox was nearby he went to either of them and whispered cunningly the fox trick put a disuniting effect what's meaning hai oxen, bell ki jodi grazing chernah appeared namudar hua remained rahe calm pur-sukoon burl paryshan at all bilkul countered saamna kiya nearby bhoat kareeb either dhunomay se har eight whispered sargooshi ki cunningly makari se disuniting effect gair muthit karne ala asar diary hai how story learn plus right you would see you have a time to look like this and if you can watch this you have a photograph of a wish